नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ की NCERT की इकोनॉमिक्स की किताब हम लोग शुरू कर चुके हैं। Chapter 1 के दो वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, ये है तीसरी वीडियो। तीसरी वीडियो में देखते हैं कि हम लोग यहाँ पे क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। जहां पे खत्म किया था उसके बाद से शुरुआत कर रहे हैं। टेबल नंबर 1.2 इंपॉर्टेंट है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बता रहा है कि पिछले कई सालों में प्रोडक्शन ऑफ पल्सेस और वीट कितना रहा है इंडिया में, और खासकर ये जो डाटा है वो ग्रीन रेवोल्यूशन के आने के समय से आगे का है, तो आपको और आइडिया लगेगा कि भाई कितनी तेजी से वीट का और पल्सेस का प्रोडक्शन इंडिया में बढ़ा है। डाटा कहाँ से आया है? तो department of agriculture cooperation and farmers welfare as of February 2018। 1965-66 में पल्सेस का प्रोडक्शन कितना था इंडिया में? 10 मिलियन टन्स का, और वीट का प्रोडक्शन कितना था? 10 मिलियन टन्स का। तो 1965-66 में भाई पल्सेस और वीट बराबर ग्रो करते थे। आगे बढ़ते हैं, 70-71 आते आते पल्सेस का प्रोडक्शन केवल 12 मिलियन टन्स है और वीट 24 मिलियन टन्स पे पहुंच गया, मतलब वीट पल्सेस के दुगना हो गया। फास्ट फॉरवर्ड टू 2017-18, पल्सेस का प्रोडक्शन है 24 मिलियन टन्स, वीट का प्रोडक्शन है 97 मिलियन टन्स। वीट का प्रोडक्शन पल्सेस के प्रोडक्शन से ऑलमोस्ट 3 गुना है। अभी टेक्निकली अगर आप देखो दोस्तों तो देखिए वीट और पल्सेस बराबर नहीं है। गेहूं एक ऐसी चीज है कि रोटी आप सुबह शाम खाते हो, ठीक है ना, बट पल्सेस आप सुबह शाम नहीं खाते हो, क्योंकि पल्सेस थोड़ी गर्म करती हैं, तो बॉडी मैक्सिमम आप दिन में एक टाइम पल्सेस खाओगे। बहुत सारे लोग 2 या 3 दिन में एक बार दाल खाते हैं, क्योंकि दाल थोड़ी गर्म होती है। ओके, तो भले ही पल्सेस और वीट का प्रोडक्शन बराबर नहीं होना चाहिए, बट कहीं ना कहीं हमारे देश में पल्सेस के प्रोडक्शन पे कम ध्यान देना दिया गया है। इसलिए बीच में आपने देखा है कि कई बार जो पल्सेस का प्रोडक्शन है वो बहुत घट गया है, और पल्सेस के प्रोडक्शन को पिछले कुछ सालों में सरकार ने बहुत प्रमोट भी किया है, क्योंकि पल्सेस प्रोटीन डेफिशिएंसी को पूरा करने में एक बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं। हम लोग बाहर से पल्सेस इंपोर्ट ना करें, इसलिए पल्सेस को बढ़ाना जरूरी है, मतलब इसकी पैदावार को बढ़ाना जरूरी है। इंटरनेशनल डिकेड ऑफ पल्सेस मनाया गया था अभी रिसेंटली। तो कुल मिला के पल्सेस को बढ़ावा देने के लिए सरकार अब बहुत स्टेप्स ले रही है। पहले पल्सेस को काफी इग्नोर किया गया है, अब उतना इग्नोर नहीं किया जा रहा है। और हमारे यहाँ पे वीट और राइस का प्रोडक्शन इसलिए भी बहुत ज्यादा बढ़ा है क्योंकि एमएसपी रिजीम के अंदर सबसे ज्यादा प्रोक्योरमेंट अगर किसी चीज की होती है तो वो है पल्सेस और राइस। एमएसपी पता है ना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जहां पे फार्मर्स को वीट और राइस के लिए एक मिनिमम अमाउंट ऑफ पैसा तो मिलेगा ही। वो जो मिनिमम अमाउंट ऑफ पैसा एमएसपी के अंदर फार्मर्स को मिलता है ना, इंटरनेशनल प्राइस को कंपटीशन देता है वो, ठीक है। अब इंडिया में बात करें तो हमने पिछली वीडियो में दो प्रकार की फार्मिंग देखी। एक हमने देखी ट्रेडिशनल फार्मिंग, एक देखी हमने मॉडर्न फार्मिंग। मॉडर्न फार्मिंग में high yielding variety of seeds इस्तेमाल हो रहे थे, केमिकल फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स इस्तेमाल हो रहे थे, इरिगेशन में पानी ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा था। अभी मॉडर्न फार्मिंग के मेथड्स को अगर डिप्लाई करना है तो भाई पैसा ज़्यादा लगेगा, कैश ज़्यादा लगेगा। पहले की तरह ट्रेडिशनल फार्मिंग नहीं कि कम पैसे में काम हो जाएगा, भैया पैसा लगेगा। समझ गए आप बात को?
और पैसा लाने में लोगों को परेशानी है। अभी परेशानी कैसे है मैं आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए, मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डॉट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे मेरी करंट अफेयर्स की, एडिटोरियल्स की, जो भी वीडियोस के पीडीएफ होते हैं वो अवेलेबल हो जाएंगे। एनसीईआरटी की पीडीएफ की कोई जरूरत नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है एनसीईआरटी वेबसाइट से, वहां जाके डाउनलोड करिए। फिर यहाँ पे बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, will the land sustain. Land एक नेचुरल रिसोर्स है, हमको ये पता है। इसका जो इस्तेमाल है हमको बहुत केयरफुल तरीके से करना है, ये भी हमको पता है। कहीं ना कहीं साइंटिफिक रिपोर्ट्स और जो ओवरऑल एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है वो इस बात को जानती है कि लैंड को इस हद तक ओवर यूज किया गया है कि वो डिग्रेड कर रहा है। आप देखिए, ग्रीन रेवोल्यूशन के आने के बाद जो लॉस ऑफ सॉइल फर्टिलिटी है ना, वो बहुत तेजी से बढ़ी और उसकी बहुत सी वजहें हैं, ठीक है ना। Excessive use of chemical fertilizers, insecticides, pesticides, फिर भाई लगातार ग्राउंड वाटर निकालना ट्यूबवेल इरिगेशन के लिए, लगातार ग्राउंड वाटर को बाहर खींचना, इसकी वजह से वाटर टेबल का नीचे जाना। फिर भाई environmental resources like soil fertility and ground water are built up over years. देखिए, जो हमारे सामने सॉइल है और वो जो फर्टाइल सॉइल है, वो फर्टाइल सॉइल बहुत सालों की मेहनत के बाद बना है। अरे गंगा और ब्रह्मपुत्र जैसी नदियां सिल्ट लेके आके उनको रिफाइन करके वहां पे सेटल कर रही हैं और तब जाके वो सॉइल बनाए। उस सॉइल को अगर आपने अनसस्टेनेबल एग्रीकल्चर से खराब कर दिया, एक्सेसिव पेस्टिसाइड्स, केमिकल फर्टिलाइजर्स के साथ खराब कर दिया, तो उनको फिर से रीगेन करना, फिर से उनको रिवाइव करना बहुत मुश्किल होगा। ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात, ग्राउंड वाटर रिजर्व्स। अभी ग्राउंड वाटर रिजर्व्स भी पिछले हजारों लाखों साल में मेंटेन हुए हैं। अगर आप उनको बर्बाद कर देते हो, वो भी इतनी जल्दी रिकवर नहीं होने वाले हैं। तो वंस डिस्ट्रॉयड दीज, आप कह सकते हैं natural resources, these environmental resources, they will not revive easily. और फिर आगे एग्रीकल्चर में और प्रॉब्लम होगी। ये जो केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं ये एक और प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं। सॉइल को तो नुकसान पहुंचाते पहुंचाते हैं। ये वो मिनरल्स होते हैं जो कि वाटर में तुरंत घुल जाते हैं और तुरंत जो प्लांट की जड़ है ना उसको मिल जाते हैं। लेकिन बात यह है कि ये उस सॉइल में रिटेन नहीं होते हैं, ये उस सॉइल से बाहर निकल जाते हैं। और जब ये उस सॉइल से बाहर निकलेंगे तो वो जो रिवर वाटर की स्ट्रीम्स है, पॉन्ड है, ग्राउंड वाटर है, वहां पे पहुंच जाएंगे ये, ठीक है भाई। और जब ये वहां पे पहुंच जाएंगे तो पॉल्यूशन वहां पे भी करेंगे। केमिकल फर्टिलाइजर्स बैक्टीरिया मार सकते हैं, सॉइल में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मार सकते हैं। और आपको पता होगा, अगर आपने मेरे एनवायरनमेंट की सीरीज देखी है, खुद से भी पढ़ रखा है, सॉइल में जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी बैक्टीरिया हैं, सब खराब नहीं है, सब बेकार नहीं है, उनमें से कुछ अच्छे भी हैं। तो भाई ये जो केमिकल इंसेक्टिसाइड्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, ये जो बुरी चीजें हैं, बुरे पेस्ट हैं, वीड्स हैं, उनको तो मार देते हैं, जो अच्छे ऑर्गेनिजम्स बैक्टीरिया उनको भी मार देते हैं। प्लस ये जो केमिकल फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, ये ग्राउंड वाटर, पॉन्ड, लेक में पहुंच के उसको भी गंदा कर देते हैं। और सॉइल इनके यूज के बाद कम फर्टाइल हो जाएगा और वो हमेशा कम फर्टाइल रहेगा। और सबसे ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर का अगर प्रयोग किसी स्टेट में हुआ है तो वो पंजाब में हुआ है।
और भाई लगातार इसके प्रयोग की वजह से सॉइल हेल्थ डिग्रेड कर रही है। पंजाब के जो फार्मर्स हैं they are forced more and more to use chemical fertilizers and other inputs. देखिए, एक बार आपने केमिकल फर्टिलाइजर इस्तेमाल किया, सॉइल गंदा हो गया। अभी उस सॉइल, गंदे सॉइल में अगर आपको एग्रीकल्चर करना है तो आपको और केमिकल फर्टिलाइजर डालना है, तो और बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर डाल डाल के अपना खर्चा तो आप बढ़ा ही रहे हो, सॉइल को भी आप बहुत गंदी तरीके से डैमेज कर रहे हो, ठीक है ना। तो कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन भी बढ़ रहा है, ओके, सॉइल का डिग्रेडेशन भी बढ़ रहा है, और साथ साथ जो सॉइल की क्वालिटी है वो घट रही है, और जो प्रोड्यूस हो रहा है भाई, अभी पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर से भरे हुए सॉइल में जो प्लांट आप उगाओगे उस प्लांट में भी तो पेस्टिसाइड पहुंचेगा, तो जो फाइनल क्रॉप क्वालिटी निकल के आती है वो भी गंदी होती है, ठीक है। फिर बात करते हैं how is land distributed between the farmers of Palampur. यहां पे समझना ये जरूरी है कि Palampur के किसानों के बीच में ये जमीन कैसे बटी हुई है। जमीन के बटने का मॉड्यूल आपको यहां नजर आ रहा है, ठीक है। इस मॉड्यूल पर थोड़ी देर पे आते हैं, पहले आपको टेक्स्ट बता देता हूं। फार्मर के लिए लैंड जरूरी है। जब मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि Palampur में 150 फैमिलीज है। अभी अगर स्टैटिस्टिक्स को कंपेयर किया जाए तो Palampur की एक सौ, चार सौ पचास, सॉरी, चार सौ पचास फैमिलीज, इन 450 फैमिलीज में से 150 फैमिलीज लैंडलेस हैं। और ऑब्वियसली बात है वो सो कॉल्ड डिप्रेस्ड क्लासेस जिनको आप दलित्स बोलते हो उनसे बिलोंग करते हैं। इनके पास कोई लैंड ही नहीं है कल्टीवेशन के लिए, इनको कोई लैंड ही नहीं दिया गया है। तो भाई ये जो 450 फैमिलीज हैं, जो टोटल लैंड की ओनरशिप है, 150 फैमिलीज लगभग दलित्स की हैं और उनके पास कोई भी लैंड नहीं है, तो वो अपने जमीन पे तो कल्टीवेशन कर नहीं सकते। तो भैया 450 में से 150 फैमिलीज के पास लैंड नहीं, बची 300 फैमिलीज। उन 300 फैमिलीज में से 240 फैमिलीज के पास लैंड है, बट बहुत छोटे छोटे प्लॉट है, 2 हेक्टेयर से कम के प्लॉट है। और 2 हेक्टेयर से कम के प्लॉट में जब आप कल्टीवेशन करते हो आप एक लिमिट से ज्यादा पैसा नहीं कमा सकते हो। इसका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पे। 1960 में गोविंद एक फार्मर था जिसके पास लगभग दो दशमलव पच्चीस, two point two five hectares of largely unirrigated land था। गोविंद के 3 बेटे थे और चारों लोग मिलकर एग्रीकल्चर करते थे। अब वो उस एग्रीकल्चर से इतनी पैदावार तो नहीं कर पाते थे कि एक लेविश जिंदगी या एक बहुत अच्छी जिंदगी जी सके, कंफर्टेबल वो नहीं रह पाते थे, लेकिन जैसे तैसे खाना वगैरह उनको मिल जाता था। उनके पास एक भैंस थी जिसके चलते थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा इनकम हो जाती थी, थोड़ा बहुत घर में दूध दही आ जाता था, तो उनका काम चल जाता था। कुछ समय बाद गोविंद की मृत्यु हो गई और जो वो लैंड था वो 3 बच्चों में बढ़ गया उसके। तो 2.25 हेक्टेयर्स लैंड था, पर पर्सन गया तो कितना हो गया 0.75 हेक्टेयर का। अभी 0.75 हेक्टेयर में हर बच्चे का घर नहीं चल रहा है। गोविंद के बच्चे थे 3, उन 3 के फिर 3 बच्चे हुए अपने अलग अलग, लेकिन उन 3 बच्चों के जो घर थे वो 0.75 हेक्टेयर लैंड में नहीं चल पा रहे थे, तो उनको दिहाड़ी में दूसरी जगहों पे काम ढूंढने की जरूरत पड़ जाती थी।
तो यहाँ पे आप क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि भाई जैसे जैसे लीनिएज क्रॉस होती है वैसे वैसे जो लैंड होल्डिंग के साइज है ना हमारे किसानों के, वो और कम होते जाते हैं, और लैंड होल्डिंग के साइज कम होते जाते हैं तो वो और गरीब होते जाते हैं। तो पहले आप समझिए, पहले कोई एक किसान रहा होगा जिसके पास आप समझ लीजिए इतना बड़ा लैंड रहा होगा, ठीक है ना, मान लीजिए ये वाला लैंड किसी किसान के पास रहा हो और उसके चार पांच बेटे हों, चार पांच के बीच में अगर ये बढ़ गया तो कुछ कुछ ऐसा हो जाएगा, समझ गए बात को। तो जैसे जैसे लीनेज आगे बढ़ती जाती है वैसे वैसे लैंड छोटे छोटे हिस्सों में बढ़ता जाता है, वो छोटे छोटे हिस्सों में बढ़ता जाता है तो वो छोटा होता जाता है और स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स की कैटेगरी बढ़ती जाती है। तो इस इमेज में बेसिकली यही दिखाया जा रहा है। आपको कुछ फैमिलीज नजर आ रही हैं जिनके पास बहुत बड़े बड़े प्लॉट हैं, कुछ फैमिलीज नजर आ रही हैं जिनके पास कंपेरेटिवली थोड़े छोटे प्लॉट्स हैं, कुछ तो बिल्कुल ही जरा से प्लॉट्स हैं। तो जिनके पास ज्यादा प्लॉट हैं वो थोड़े वेल ऑफ हैं, जिनके पास बिल्कुल ही ना के बराबर प्लॉट वो प्लॉट्स हैं, साइज है लैंड का, वो बिल्कुल उनकी हालत ज़्यादा ही खराब है। तो हमने देखे छोटे छोटे प्लॉट्स स्कैटर्ड है विलेज में, उनकी हालत बहुत खराब है, और बहुत सारे प्लॉट्स हमने ऐसे देखे जो बहुत बड़े हैं। Palampur में 60 फैमिलीज ऐसी हैं जो मीडियम और लार्ज फार्मर्स की कैटेगरी को बिलोंग करती हैं, जिनके पास 2 हेक्टेयर से ज़्यादा का लैंड है। कुछ के पास तो 10 हेक्टेयर से ज़्यादा का लैंड है, और जिनके पास 10 हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड है उनके हालात फिर भी ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको बहुत प्रकार की एक्टिविटीज दिखाई जा रही हैं। यहाँ पे खेत जोता जा रहा है बुलक्स के थ्रू, यहाँ पे हार्वेस्टिंग हो रही है, यहाँ पे इंसेक्टिसाइड्स वीडीसाइड्स छिड़के जा रहे हैं, यहाँ पे सीड्स को सो किया जा रहा है, और यहाँ पे थोड़ा सा एक इमेज दिखा रखी है इधर पे भी। तो ये कुछ एग्रीकल्चर की इमेजेस हैं कि मतलब एग्रीकल्चर प्रोसेस किस प्रकार से होता है। अब अगर हम कल्टीवेटेड एरियाज का डिस्ट्रीब्यूशन देखें फार्मर्स के बीच में, तो भाई cultivated area number of farmers, देखते हैं भाई क्या हिसाब है। अब अगर इस पूरे को आप कल्टीवेटेड एरिया मान लो, तो उस पूरे के कल्टीवेटेड एरिया में लेस देन 2 हेक्टेयर वाले फार्मर्स कितने हैं? तो भाई marginal and small farmers. समझिए बात को, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि भाई देखिए ओवरऑल अगर टोटल एरिया इतना है तो 55.4% जो एरिया है वो तो मीडियम और लार्ज फार्मर्स के पास चला गया, और बचा हुआ 44.6% जो इलाका है वो मार्जिनल और स्मॉल फार्मर्स के आया है। यानी ओवरऑल 2 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड, मतलब लेस देन जो 2 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड था ना पर पर्सन, वो मार्जिनल फार्मर्स में आता है, and that is somewhere around 44.6% of the total land. ये जो स्टैटिस्टिक्स है ये आ रहे हैं pocket book on agriculture statistics 2017, state of Indian agriculture 2017, department of agriculture cooperation farmer welfare का ये डाटा है as per agriculture census of 2010-11, 2010-11। तो भैया टोटल जो इलाका है इंडिया का, उस टोटल इलाके में 55.4% जो कल्टीवेबल इलाका है वो लार्ज फार्मर्स के पास है, और 44.6% का जो इलाका है वो मार्जिनल और स्मॉल फार्मर्स के पास है। अभी जो 55.4 फार्मर्स परसेंट जो इलाका है जो कि मीडियम और लार्ज फार्मर्स के पास है, इस टोटल का मतलब ओवरऑल इंडिया में टोटल कल्टीवेबल एरिया, उस टोटल कल्टीवेबल एरिया में 55.4% आपका मीडियम और लार्ज फार्मर्स के पास है। इस 55.4 55.4% को अगर आप 100% मान लो, चूंकि यहां पे हम कंपैरिजन कर रहे हैं मीडियम फार्मर्स के बीच में, लार्ज फार्मर्स के बीच में, तो मीडियम और लार्ज फार्मर्स के बीच में कंपेयर करोगे तो इन दोनों के पास कंबाइंडली जितना इलाका आता है ना, उसमें से 85% किसके पास है? 85% है आपका मार्जिनल फार्मर्स के पास, और लार्ज फार्मर्स के पास लगभग 15% है। तो ओवरऑल हमारे देश के कल्टीवेबल इलाके का एक बहुत बड़ा चंक लार्ज फार्मर्स के पास है, उससे थोड़ा कम मान लीजिए मीडियम फार्मर्स के पास, और स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स की हालत बहुत ज्यादा खराब है। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। अब बात करेंगे who will provide the labour. देखिए, एक बार जमीन की बात हो गई तो नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या निकल के आती है, वो निकल के आती है labour. Labour is the next necessary factor for production. Farming में बहुत मेहनत लगती है, और जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं वो अपनी फैमिलीज के साथ ही जुड़ जाते हैं अपने फील्ड पे। तो अगर छोटा खेत होगा तो फार्मर, उसकी बीवी, बच्चे सब खेत पे जुट जाएंगे, वो अपना ही लेबर देंगे और अपनी पैदावार करेंगे। मीडियम और लार्ज फार्मर्स, इनके फार्म्स इतने बड़े होते हैं कि ये खुद जुत के काम नहीं कर सकते और कहीं ना कहीं इनको आराम की आदत पड़ जाती है, जो कि मीडियम और लार्ज फार्मर्स ने ठीक ठाक पैसा कमा रखा है, तो ये फार्म लेबर्स को हायर कर लेते हैं अपने फील्ड में काम करने के लिए। ये जो फार्म लेबरर्स होते हैं जो कि दूसरों के फील्ड में जाके काम करते हैं, ये तो या तो लैंडलेस फैमिलीज को बिलोंग करते हैं, यानी वो फैमिलीज जिनके पास कोई जमीन है ही नहीं। कुछ लोग जिनके पास छोटी मोटी जमीनें होती हैं, मान लो कि आधी हेक्टेयर है या डेढ़ हेक्टेयर है, वो अपनी जमीनों के काम करने के बाद कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमाने के लिए दूसरों की जमीनों पर भी थोड़ी समय के लिए आके काम कर देते हैं एज अ फार्म लेबरर। मान लीजिए किसी के पास केवल एक ही हेक्टेयर ऑफ लैंड है, एक हेक्टेयर ऑफ लैंड में उसका घर नहीं चल पा रहा है, तो अपने लैंड में काम करने के बाद जो भी टाइम एक्स्ट्रा बचेगा वो किसी दूसरे बड़ी जमींदार के लैंड में जाके काम कर देगा, जिससे उसको थोड़ी डेली वेज मिल जाएगी। तो अपने एक हेक्टेयर से जो पैसा आ रहा है और इस डेली वेज के साथ जो पैसा आ रहा है, दोनों मिला के वो अपने घर का गुजर बसर कर लेगा। समझ गए बात को? तो देखिए, जो फार्मर्स होते हैं ना, उन फार्मर्स के पास कहीं ना कहीं अपनी जमीन होती है। जो फार्म लेबरर्स होते हैं ज्यादातर के पास जमीन नहीं है, कुछ के पास कभी-कभी जमीन आ जाती है। लेकिन जो फार्म लेबर्स होते हैं वो जब किसी और की जमीन पे काम करते हैं और पैदावार करते हैं, जो भी पैदावार होती है ना, उस पे इन फार्म लेबर्स का कोई मतलब नहीं होता। इन फार्म लेबर्स को अलग-अलग प्रकार से पैसा मिलता है। कभी-कभी इन फार्म लेबर्स को तो तनख्वाह मिलती है इनके काम की, कभी-कभी इन फार्म लेबर्स को क्रॉप मिल जाती है, तो उससे बोला जाता है कि तुम पूरे हार्वेस्टिंग सीजन हमारे यहाँ काम करो, एंड में जब अनाज पैदा होगा तो तुमको 30-40 किलो अनाज दे देंगे। तो ये भी एक प्रकार की पेमेंट हो गई। जो वेजेस होते हैं फार्म प्रोड्यूस के, वो crop by crop, region by region vary करते हैं, from one farm activity to another farm activity vary करते हैं। जैसे कि सोइंग के अलग चार्जेस मिलेंगे, अगर आप मतलब वीट को बो कर रहे हो, किसी भी सीड को डाल रहे हो, हार्वेस्टिंग के अलग चार्जेस मिलेंगे। एम्प्लॉयमेंट का ड्यूरेशन भी अलग अलग होता है। जो फार्म लेबर होता है उसको डेली बेसिस पर हायर किया जा सकता है या कंप्लीट वन फ़ार्मिंग सीजन के लिए हायर किया जा सकता है। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। यहाँ पे डाला नाम की मतलब एक दो लोग के बीच में बातचीत हो रही है, एक है भाई डाला और एक है रामकली, दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। तो देखिए आपस में क्या बात कर रहे हैं, ये लोग सबसे गरीब है अपने गांव में, इनकी बातें सुनिए क्या है। तो डाला अपनी वाइफ रामकली से क्या बोल रहा है कि आजकल काम मिलना मुश्किल हो रहा है, केवल लार्ज फार्मर्स ही हमको काम देते हैं और बहुत ही कम समय के लिए काम देते हैं। और यहाँ पे उसकी वाइफ रामकली जवाब में क्या बोल रही कि घनश्याम जो कि एक लार्ज फार्मर है वो अभी अभी हार्वेस्टर लेके आया है। अब इन लोगों को काम मिलता है क्या, विनोइंग, हार्वेस्टिंग, थ्रेशिंग, इन सब चीजों में इन फार्म लेबर्स को काम मिलता है। ठीक है भाई। तो रामकली बोल रही है कि घनश्याम एक हार्वेस्टर लेके आया है, अब चूंकि हार्वेस्टर है उसके पास तो वो मशीन से हार्वेस्टिंग करवा लेगा, लोगों को कम हायर करेगा हार्वेस्टर के लिए। और वैसे ही हम लोग के पास कम समय है, पिछले साल मैंने पांच महीने से कम काम किया पूरे साल में, और इस साल तो लग रहा है कि काम मिलेगा ही नहीं। फिर भाई ये पर्सन क्या बोल रहा है आपका डाला, we have tractors for ploughing, harvesters for harvesting, threshers for threshing, even for removing weeds some farmer spray weedicide. मतलब कि ये बोल रहा है हम, मतलब ये ह्यूमंस को और फार्मर्स को एड्रेस करते हुए बोल रहा है कि भैया अब तो हर काम के लिए मशीन आ गई है, अभी हर काम के लिए मशीन आ गई है तो हमारी जरूरत ही क्या है, हमारे लिए तो कुछ बचा ही नहीं है। तो रामकली क्या बोल रही है कि इस साल मैं एक ईंट की भट्टी है, ईंट की भट्टी है रायगंज में, वहां पे जाके काम ढूंढने की कोशिश करूंगी। तो डाला बोल रहा है कि भैया मैंने ऑलरेडी मनी लेंडर से दो हजार रुपए ले रखे हैं, लास्ट समर में एक हजार रुपए लिए थे, काम मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं, उसका पैसा लकड़ाऊंगा कैसे। रामकली भी ये बोल रही है कि भैया हालत बहुत खराब है, अब जब खर्चों के लिए पैसा मांगने जाओ कोई पैसा ही नहीं देता है। तो कुल मिला के डाला एक लैंडलेस फार्म लेबर है, वो डेली वेजेस से Palampur में काम करता है, उसको काम मिल नहीं रहा। अभी काम मिलता है तो शोषण बहुत होता है। शोषण कैसे होता है उसको देखते हैं। देखिए सरकार ने एक फार्म लेबर की मिनिमम वेजेस को प्रतिदिन कितना फिक्स करके रखा हुआ है, तीन सौ रुपए प्रतिदिन फिक्स करके रखा हुआ है मार्च 2017 के हिसाब से। लेकिन डाला को केवल एक सौ साठ रुपए प्रतिदिन मिलते हैं। प्रॉब्लम यह है कि गांव में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो काम ढूंढ रहे हैं। अभी सरकार का आंकड़ा भले ही तीन सौ रुपए प्रतिदिन का है, पर जब ज्यादा लोग होते हैं ना काम ढूंढने वाले, तो कंपटीशन बहुत ज्यादा के लिए, मतलब काम के लिए बहुत ज्यादा कंपटीशन, बहुत सारे लोग काम मांग रहे हैं। तो ऐसे केसेस में जो लोग काम देते हैं वो उसका फायदा उठा लेते हैं और लोअर वेजेस पे काम देते हैं। तो जिस चीज के लिए डाला को तीन सौ रुपए मिलने चाहिए थे उसको कितने मिल रहे हैं, उसको केवल एक सौ साठ रुपए मिल रहे हैं। फिर भाई इसी चीज की शिकायत डाला रामकली से कर रहा है, रामकली एक दूसरी फार्म लेबर है, ठीक है भाई। और ये डाला रामकली दोनों वन ऑफ द पुअरेस्ट लोग हैं विलेज के।
अब यहाँ पे थोड़ा बहुत माइग्रेशन की प्रॉब्लम को भी एक सवाल के थ्रू समझाया गया है। जैसे कि दो गांवों के नाम लिया गया, नॉर्थ बिहार में गुसाईपुर और मजौली नाम के दो विलेजेस हैं। अगर इन दोनों विलेजेस की combined total number of households को आप देखो तो लगभग साढ़े आठ सौ नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स हैं। ठीक है भाई, इन साढ़े हाउस होल्ड्स के लगभग ढाई सौ लोग पंजाब और हरियाणा के रूरल इलाकों में काम करते हैं या फिर दिल्ली, मुंबई, सूरत, हैदराबाद, नागपुर जैसे शहरों में काम करते हैं। यानी ये लोग अपने गांव मजूली और गोसाईपुर को छोड़ के दूसरी जगह जाके काम कर रहे हैं, माइग्रेट करके कहीं और जाके काम कर रहे हैं। आपको क्या लगता है किस प्रकार का काम करते होंगे? भाई शहरों में तो नाना प्रकार का काम है। हो सकता है कि किसी के घर में खाना बना रहे हो, हो सकता है कि कोई स्किल्ड हो भाई, उसको गाड़ी चलाना आता हो तो वो ओला पे गाड़ी चला रहा हो, या किसी पर्सन के यहाँ एज अ ड्राइवर लगा हुआ हो। बहुत तरीके काम है। कोई कंस्ट्रक्शन फैक्ट्री में मिस्त्री का काम कर रहा हो। और इन माइग्रेंट्स की तो क्राइसिस हो गई थी जब कोरोना का लॉकडाउन लग गया था, ये सब पैदल चल के अपने घर जाने लगे थे। समझ गए बात को? फिर बात करते हैं the capital needed in farming. देखिए भैया, हमने अभी अभी बात की कि भाई मॉडर्न जो फार्मिंग मेथड्स है उसमें पैसा ज्यादा लगता है, तो अगर मॉडर्न तरीके से फार्मिंग करनी है तो आपको पैसों की जरूरत ज्यादा पड़ेगी। ठीक है भाई, अब ये पैसा आएगा कहां से, इसको देखते हैं।